Hello everyone, good morning, welcome back to the My Prep Mentor. आज हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ और मैप रिलेटेड क्वेश्चन जो UPSC Prelims में आए हैं। ठीक है, अब जो स्टूडेंट क्या है कि प्रीलिम्स में स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, उनसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा उन्होंने पढ़ भी रखा है, तीन साल हो गए, चार साल हो गए, है ना, तो ये सीरीज जो है स्पेसिफिकली उन्हीं के लिए है जिनसे जो प्रीलिम्स में क्वेश्चन नहीं सही हो पा रहे हैं। तो ठीक है, इसमें देख लीजिए, इसमें हम पूरी टेस्ट सीरीज स्टार्ट करेंगे, बाद में हमारी टेस्ट सीरीज भी आने वाली है जिसमें हम जूम मीटिंग के थ्रू मतलब जो स्टूडेंट्स हैं उनके डाउट्स वगैरह भी लेंगे। ठीक है, तो आप क्या कीजिए, इसको सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, इसकी पीडीएफ आपको जो हमारा Telegram ग्रुप है उसका लिंक दिया है उसमें मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे हुए। ठीक है, तो हम आते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन बोलता है हमारा, इसमें देखो फैक्ट क्या पता होना चाहिए, जो जैसे कि मैं बोलता हूँ आपको कि आपको फैक्ट पता होना चाहिए क्वेश्चन देखने से पहले, फिर आपको ये देखना चाहिए उसमें इंटेलिजेंस गैसिंग का स्कोप क्या है। इंटेलिजेंस गैसिंग का जनरली स्कोप जो रहता है वो ऑप्शन एलिमिनेशन में ही रहता है, स्टेट्समेंट्स में जो रहता है वो कम रहता है, है ना। तो अभी हम इसमें देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन में बोल रहा है कि ये फैक्ट क्या इसमें पता होना चाहिए, कुछ इसमें कंट्रीज़ की कैपिटल्स दी हुई हैं, है ना, आ, नहीं नहीं सॉरी कैपिटल्स नहीं दी है, इंपॉर्टेंट सिटी दी हुई है, है ना। तो इसमें क्या है कि इंपॉर्टेंट सिटी दी हुई है कंट्रीज़ की और उनकी लोकेशन पूछे कि उसकी कंट्री से बिलोंग करते हैं। अब आपको इसमें सबसे पहले एक सोर्स क्या आपका इसमें एटलस आपका सोर्स है। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग अभी देखते हैं इसमें एटलस का मैप देखते हैं। आ, बड़े हो जाओ भाई, ठीक है, हाँ अब इसमें आइए। अब आपको पता है कैटलोनिया जो यहाँ पे है ये स्पेन में है। स्पेन और पोर्टुगल का क्या है कि एक डिस्प्यूट भी चलता रहता है इस रीजन को लेके, क्योंकि ये मिनरल रिच रीजन होता है। ठीक है, ये काफ़ी जो है इनका क्या है रिच रीजन है, तो ये ये न्यूज़ में हमेशा रहता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और जैसे बोला भी जाता है कि जो इंपॉर्टेंट लोकेशन न्यूज़ में है वो आपको पता होना चाहिए। लास्ट में मैप सीरीज आएगी उसमें ज़रूर देख लेना। ठीक है, तो इसमें क्या है कि ये आपका अच्छा ये क्वेश्चन मैंने शायद अभी सॉल्व भी करवाया था किसी अपने पेड वाले बैच में, तो वही है। ठीक है, तो इसमें क्या हो गया, तो पहला दूसरा जो है आपका, पहला आपका सही है, तो इसमें कौन कौन से ऑप्शन एलिमिनेट होंगे, पहला नहीं है, एक तीन और एक दो तीन बच रहा है, तो एक तीन तो रहेगा, आपको दो को चेक करना है बस। अब क्रीमिया आपको पता है कि रशिया ने जो कि है, कहाँ पे क्रीमिया की लोकेशन, ये देखिए, बेसिकली क्रीमिया क्या कर रहा है कि रशिया ने, यहाँ पे यूक्रेन है ना, यहाँ पे है क्रीमिया, ये वाला जो रीजन था, ये रशिया ने क्या करा था बेसिकली, हाँ एक्स एनेक्स कर लिया था वहाँ से, क्या नाम है, यूक्रेन से, ठीक है। तो ये वहाँ से आ गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका ये वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। जब आपका सेकंड गलत हो ही गया तो आपका कौन सा ऑप्शन आ गया, सी ऑप्शन आ गया, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, बोलता है कि ये इंडिया के मैप से रिलेटेड है, और इंडिया के मैप से भी ये कौन से मैप से रिलेटेड है, जो आपका जैसे आयरन और हो गया, मतलब जो मिनरल रिसोर्स हो गए ना, उनसे रिलेटेड है ये, ठीक है। तो अब इसमें देखते हैं हमको फैक्ट क्या पता होना चाहिए। फैक्ट ये पता होना चाहिए इस वाले क्वेश्चन में कि हमको जो स्टेट्स हैं और स्टेट्स में कौन से मिनरल मिलते हैं वो आपका यहाँ पे फैक्ट्स हो गए, ठीक है। सोर्स क्या फॉलो करेंगे आप, एक तो इसमें रेगुलर न्यूज़ देखते रहिए, क्योंकि ये जो सेकंड स्टेटमेंट है ना, ये गोल्ड माइन आंध्र प्रदेश में न्यूज़ आई थी उससे उठाया गया है, ठीक है। तो आप करंट अफेयर भी देखते रहिए कि लोकेशन में अगर किसी स्टेट के रिसोर्सेज के बारे में बोला गया है और वो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज में आ जाता है। इंपॉर्टेंट रिसोर्स हमारे कौन कौन से हैं, जैसे कोल हो गया, ठीक है, दूसरा हमारा गोल्ड हो गया, तीसरा हमारा बॉक्साइड हो गया, एल्यूमिनियम, चौथा हमारा कौन सा हो जाएगा, माइका हो गया, डायमंड हो गया, है ना। तो जो इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज हैं, क्रूड ऑयल हो गया, ये सब देखने हैं इनके कहाँ कहाँ पे। तो उससे था स्टेटमेंट। इंटेलिजेंस गैसिंग का भी इसमें स्कोप देखते हैं। तो सबसे पहले आते हैं हम मैप खोल लेते हैं। हम्म, अभी मैप आइए, पहली स्टेटमेंट तो बोलता है, मैं पढ़ देता हूँ, यहाँ पे मैप बड़ा हो गया ना तो दिखने की। ये कह रहा है कि state government do not have the power to regulate the non mineral mines. तो इसमें ये स्टेटमेंट थी, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि 2015 के बाद क्या हुआ, जो हमारा जो माइंस एक्ट है ना, उसमें क्या हुआ, अमेंडमेंट हुआ था, और ये स्टेट गवर्नमेंट को, इनफैक्ट स्टेट गवर्नमेंट ही जो क्या कर सकती हैं उसको रेगुलेट कर सकती हैं। तो ये पहले स्टेटमेंट तो गलत होगी, पहले से हटा दो तो आपका दूसरा और तीसरा बच रहा है। अब इसमें दूसरी स्टेटमेंट देखिए, दूसरी बोला Andhra Pradesh and Jharkhand do not have the gold mine. आप ये वाला मैप देखिए, गोल्ड माइन देखिए, ये यहाँ पे है गोल्ड। अब आंध्र प्रदेश कहाँ पे है, ये मेरा आंध्र प्रदेश यहाँ पे है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे गोल्ड माइन यहाँ पे दिखा रहा है, और झारखंड, झारखंड कहाँ पे है, ये रहा इधर होगा कहीं, हाँ ये यहाँ पे गोल्ड माइन दिखा रहा है। तो ये वाला मैप इंपॉर्टेंट है, बस आप ये वाला मैप एक बार रट लीजिए, क्योंकि अब UPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया है तो ये मैप इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं सारे मैप को ना क्लब करके उसकी पीडीएफ जो है ना ग्रुप में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप ले लेना। और ये प्रीलिम्स लास्ट टाइम में जब रिवाइज़ करोगे ना तो वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये मैप रिवाइज़ करना, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया, तो इसमें बचा कौन सा ऑप्शन, दूसरा गलत हो गया, थर्ड ऑप्शन बच गया। अब देखिए इंटेलिजेंस गैस क्या करता है ना, आपकी टाइमिंग सेव करता है। अब देखो जैसे मैंने दूसरी स्टेटमेंट से गलत कर दिया और पहले से मैंने दो ऑप्शन ऑलरेडी एलिमिनेट कर दिए, तो मेरे को अब थर्ड स्टेटमेंट पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये जब भी करना जब आपको एब्सोल्युटली पता हो कि हाँ ये तो हो ही नहीं सकता, और नहीं पता है तो आप थर्ड स्टेटमेंट देखना जरूर है ना। हम देख लेते हैं फिर भी, Rajasthan has the iron ore mine, तो इसमें एक आयरन और माइन है राजस्थान में, अरे कई सारी हैं छोटी छोटी, एक मेजर है तो वो यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। तो ये मैप इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि following cities which, uh, one lies to the longitude closest to Delhi. तो ये क्या है, इसको मैं अगर क्वेश्चन की कैटेगरी बोलूँ तो इसे मैं टफ कैटेगरी में, अ, डिनोट करूँगा, है ना। अब से क्या करूँगा ना, मैं क्वेश्चन को कैटेगरी भी डिफाइन कर दूंगा। टफ कैटेगरी क्यों बोला मैंने इसे, क्योंकि देखिए अभी आपको मैप देखेंगे ना तो खुद ही समझ में आ जाएगा। हम्म, ये देखिए मैप थोड़ा ना ओपन नहीं होता बड़ा। चलिए मैं यहाँ पे फिर भी दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। हम्म, कौन सा पेन लूँ जो सही चलेगा, ब्लैक ले लेता हूँ, है ना। हाँ अब देखिए यहाँ पे कर्नाटका, ये बेंगलुरु है, ठीक है। अब बेंगलुरु सबको पता है, चलो पुणे तो ये आपको एक तो चीज़ ये समझ लीजिए कि मैप में जो है ना इंडिया की जो इम्पोर्टेंट सिटीज़ हैं वो आप याद कर लीजिए, कैपिटल फर्स्ट पे याद कर लीजिए और उनको मिलाना भी सीख लीजिए। अब जैसे मैं यहाँ पे बोलता हूँ, पहले तो चलो ये क्वेश्चन कर लेते हैं फिर बताता हूँ। अब जैसे ये तो यहाँ पे बेंगलुरु हो गया, हैदराबाद यहाँ पे आ गया आपका, ठीक है। फिर आप में और क्या क्या पूछा, फिर पुणे पूछा था, पुणे कहाँ है, पुणे आपका यहाँ पे आ गया, ठीक है। फिर क्या है आपका, एक नागपुर पूछा था, अ, ये रहा नागपुर, है ना। अब देख लो कितनी टफ क्वेश्चन है ये। ये आपका है, क्या नाम है, दिल्ली कहाँ पे गया, बिल्कुल स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रहा हूँ, है ना, एकदम मतलब आपको लगेगा कि हाँ मैं ही क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ। ये यहाँ पे आ गया दिल्ली। अब देखो कितनी क्लोजेस्ट क्लोजेस्ट है। अब ये कह रहा था लॉन्गिट्यूडनल सबसे क्लोजेस्ट कौन सा है, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडनल देख लो, किसी को हैदराबाद भी लग सकता है, किसी को नागपुर भी लग सकता है। पुणे तो चलो दूर हो गया, तो पुणे तो आप एलिमिनेट कर सकते हो, लेकिन हैदराबाद नागपुर मतलब it's a very tough choice, <clears throat> तो आप उससे बनाना तो, लेकिन था क्या बैंगलोर। तो ये क्वेश्चन क्या करने वाला था, लीव करने वाला था, लीव करने वाला था एग्जाम में, अगर आपको एग्जैक्टली नहीं पता है, और ये बहुत डिफिकल्ट था, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे भी मैप में भी आ जाते हैं जो आपको लीव करने पड़ते हैं। इंटेलिजेंस गैसिंग का स्कोप इसमें कितने था, <clears throat> सॉरी आप 33% पे आ गए थे, तीन ऑप्शन आपके पास बच रहे थे, ठीक है। तो अब फिर भी डिफिकल्ट था ये क्वेश्चन, लेकिन यहाँ पे सॉल्व कराना मेरे को तो मैंने करा दिया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है Barren Island, uh, volcano is an active volcano located in the Indian territory. इसमें आपको ये पता होना चाहिए कि मतलब जो इंडियन टेरिटरी में कौन कौन सी वोल्केनो लोकेटेड, आइलैंड लोकेटेड है। ये फैक्ट एक इसमें हो गया। एक फैक्ट कह रहा है कि ग्रेट निकोबार के ये 140 ईस्ट में है, ये भी एक फैक्ट हो गया। तीसरा फैक्ट क्या है इसमें, बैरन आइलैंड इरप्टेड 1991 में, रिमेन्ड इनएक्टिव सिंस देन. <clears throat> तो ये तीसरा फैक्ट हो गया कि मतलब वो इरप्ट होता है 91 में और रिमेन इनएक्टिव। इसमें इंटेलिजेंस गैसिंग देखो आप, ये फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट एक साथ नहीं हो सकती, क्योंकि ये कह रहा है अगर एक्टिव वोल्केनो है और ये बोल रहा है लास्ट टाइम एक्टिव, तो ये दोनों तो एक साथ हो ही नहीं सकते। इसमें एक और तीन एक साथ है वो तो वैसे ही गलत हो गया ऑप्शन। अब इसमें हमारे पास बचा कौन सा, तीसरा है, दूसरा, तीसरा और ये। अब देखते हैं हम लोग। <clears throat> अब ये देखिए, ये क्वेश्चन, ये को-, जो था ना ये न्यूज़ में था, मैं इसमें आपको एक सेकंड दिखाता हूँ।
आ, ये देखो कहाँ पे न्यूज़ में था, मैं इमेज दिखाता हूँ आपको, है ना। हम्म, बैरन आइलैंड का, हाँ ये देखिए न्यूज़पेपर द हिंदू का एक आर्टिकल था, उसमें न्यूज़ में था, साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन है ना, ये सब एक्टिव वोल्केनो, और यहीं से उठाया गया था। और ये वन ए जो आपकी ये है ना, क्या नाम है, 140 बोला, देखिए यहाँ भी दिया गया बैरन आइलैंड लोकेटेड इन 140 मतलब पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। तो ये 140 इसके कंटेक्स्ट में था, बाकी उसमें नहीं था। चलिए इसको हटाते हैं इस इमेज को, इस वाली को, और अपना क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। हम्म, तो ये जो थी ना, ये मैप जो बैरन आइलैंड आपका, ये वीडियो ना तो आपको समझाने के चक्कर में ना बड़ी लंबी लंबी बन रही है, लेकिन मेरा ऑब्जेक्टिव है कि ये क्वेश्चन फॉर्म में आपको जल्दी जल्दी स्लो कराया जाए। <clears throat> हम्म, सॉरी यार, थोड़ा हल्का जुकाम सा हो रहा है। ये कह रहा है ईस्ट ऑफ ग्रेट निकोबार। अब आप देखेंगे अंडमान और निकोबार का वो देखोगे ना, तो यहाँ पे निकोबार आइलैंड है, इसके हल्का सा ऊपर ही ना आपको जो है वो है, क्या नाम है, हाँ बेसिकली यहाँ पे ग्रेट निकोबार आ जाता है। लेकिन ये जो है ना ईस्ट में तो है, लेकिन 140 नहीं है, बहुत ज़्यादा है ना। तो ये थोड़ा एक डाउट वाली स्टेटमेंट थी, क्योंकि इतनी आसानी से लोगों को समझ में नहीं आता, क्योंकि ईस्ट में है, लोग इसी तक अप्रोच कर पाते हैं, लेकिन काफ़ी ऊपर है ये। तो आप मैप को थोड़ा क्लोजली देखना, अंडमान निकोबार का जो मैप है ना, उससे थोड़ा डाइसी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसका मैप थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना। और ये थोड़ा लॉजिक हो जाता है, क्योंकि ये थोड़ा ऊपर की तरफ है, अंडमान की तरफ है, तो इतनी कम तो डिस्टेंस हो ही नहीं सकती, ठीक है। तो ये कुछ स्टेटमेंट भी गलत होगी, तो इसमें आपका आ, ये वाली भी गलत थी, पहले स्टेटमेंट सही है खाली, ठीक है। अब आ जाते हैं हम आज के अपने लास्ट क्वेश्चन पे, उसको देख लेते हैं। ये भी आपका अंडमान निकोबार से ही संबंधित है। अब देखिए अंडमान निकोबार अब जब UPSC पूछ रहा है तो इनकी ट्राइब्स भी इंपॉर्टेंट बन जाती हैं, ठीक है। और जो लोकेशंस हैं वो तो इंपॉर्टेंट हो ही जाती हैं लोकेशन के कंटेक्स्ट में, और इंडिया के कंटेक्स्ट, लोकेशन ऑफ इंडिया के कंटेक्स्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये इम्पोर्टेंट आपको पढ़ना होता है। अभी कह रहा है कि ज्योग्राफिकली कौन सा जो है ग्रेट निकोबार के सबसे पास है। तो चलिए आइए मैप पे देखते हैं। ये मैप मैंने साथ में इसलिए ले रखे हैं ताकि आप जब प्रैक्टिस करें तो आपको पता होना चाहिए कि किस कौन सा क्वेश्चन आ भी रहा है, उससे वैसे ही देख रहा हूँ। तो जब आपके बैक ऑफ द माइंड में क्वेश्चन रहेगा ना कि हाँ ये क्वेश्चन पूछा है, तो जब आप मैप पढ़ेंगे ना तो आप उस रीजन को ना वो सबकॉन्शियस माइंड में आपके चला जाता है और वो अच्छे से आता है। मैं यहाँ पे मतलब थोड़ा साइंटिफिकली आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे कौन सा है, निकोबार आइलैंड है। अभी बोल रहा है कि अब देखिए यहाँ पे सुमात्रा है, यहाँ पे बोर्नियो है, यहाँ पे आपका जावा है और ये श्रीलंका है। अभी बोला है इसके ग्रेट निकोबार के सबसे क्लोजेस्ट कौन सा है, ठीक है। तो क्लोजेस्ट आपका ये, ये देखिए इसमें कितनी कम डिस्टेंस है, है ना। इतना तो आप समझ ही जाएंगे, आईएएस की तैयारी कर रहे हैं। ये सबसे कम है, ये दूर है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? सुमात्रा हो जाएगा, ये पहला ऑप्शन है, ठीक है। तो आप फ्रेंड इसी तरीके लीजिए। और ये सारे जो मैप्स हैं ना, इंपॉर्टेंट मैप्स, कहाँ से आपको क्या पढ़ना है, ये आपके एटलस में तो है ही है, फिर भी और इम्पोर्टेंट एक कंपाइलेशन आएगी आखिरी में जब हमारी प्रीलिम्स है, तो वो मैं आपको शेयर कर दूंगा, जो हमारे पेड ग्रुप वाली भी है वो भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो आप जो है अभी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और आपको जितने जितना ज़्यादा शेयर कीजिए यार, ठीक है। और ग्रुप में join कर लीजिए Telegram वाले में, वहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट अच्छी अच्छी चीज़ें बताई जाती हैं, ठीक है। Thank you.